कर दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब जैनल में तो आज हम करने वाले हैं क्लास 9 का प्रैक्टिस एट 2.1 तो उसे करने से पहले कुछ यूच इनफोर्मेशन है तो वो हम देखते हैं पहले रियल लूम,'ddo,- या फिर रियल लूम hanno ऐसे पाँक बहुते हैं . और हमना evo q है इसमें यह क्या होना चाहिए जीरो एकवल में नहीं होना चाहिए Q is not equal to zero या तो 0 से बढ़ा या फिर 0 से छोटा ठीक है और जो रेशनल नंबर है वो कहां पे रहता है नंबर लाइन के जितने भी नंबर होते हैं वो सब क्या होते हैं रेशनल नंबर होते हैं ठीक है तो चलिए हम यह कुछ पॉइंट और जान लेते हैं जैसे टर्मिनेटिंग और नं टर्मिनेटिंग टाइप क्या होता है ठीक है तो यह क्या है यह देखे टू अपॉइंट फाइगा जिरो पॉइंट फॉर आएगा अब करिए जिरो पॉइंट 4 यह आणे वाला है तो यहां पर देखिए यह आगे बढ़ रहा है क्यान है 0.2 पर यह क्या हो गया मतलब अब इसके आगे यह होगा तो यह कौन सा टाइप है टर्मिनेटिंग टाइप हैं ऐसे यहां पर है जो 101 है अपॉन 8 है तो इसका जब हम करेंगे तो हमारा आने माला है 12.625 इसमें 525 पे जाके वह क्या हुआ स्टॉप हो गया वह आगे नहीं जा रहा है तो यह क्या है टर्मिनेटिंग लिख्वाइट अब नॉन टर्मिनेटिंग में देखिए क्या है जैसे 17 अपन 36 से तो हम इसका आते ही रहेगा तो क्या होगा यह नॉन टर्मिनेटिंग टाइप है ठीक है और देखिए तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं यहां पर देखिए जो टू टू है बार बार टू ही टू आने वाला है मतलब फोर सेवन तो आया लेकिन फिर उसके बाद टू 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 ही आता रहे तो अभी सेकेंड वाला भी कुछ ऐसा ही है यह देखिए सेवन अपॉन नाइन इस इक्वाल टू 0.777 यह सेवन सेवन आता ही रहेगा मतलब यहां पर भी हमें कौन सा बार लगाना है यह वाला ठीक है अब यहां पर यह देखिए 56 अपॉन 37 है इस इक्वाल टू 1.513 513 दे बार बार आने वाला है तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं 1 अपॉन 1.513 बार क्योंकि यह नंबर बार आ रहे तो हम क्या लगाएंगे यहां पर बार लगाएंगे ठीक है तो यह था टर्मिनेटिंग टाइप और यह था नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग टाइप ठीक है ठीक है हमें वताना है कि जो डेसिमल फॉर्म में जो नंबर्स दिये गए हैं वो टर्मिनेटिंग है या फिर नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग टाइप है ठीक है तो हमारा जो फॉर्स्ट कॉश्चन है वो देखे क्या रिया है 13 अपॉन 5 तो जो 13 अपॉन 5 अब हम क्या करेंगे इसक है और वन में से बन जाएगा जीरो पॉइंट लगा कि हम यह पर जीरो को बढ़ा सकते हैं तो 5 6 तो यहां पर देखिए 0-0 3-3 तो कितना आया हमारा 2.6 तो 13 अपॉन 5 मिन्स क्या हो गया 2.6 इसके आगे यह सॉल्व हो रहा है क्या नहीं मतलब यह बस यही सॉल होगा इसके आगे कोई भी नंबर नहीं आने वाला है इसलिए हम लाइस्ट प्रेस का अंसर क्या लिख सकते हैं तो इसलिए यहां पर लिखेंगे हैंस इसलिए टर्मिनेटिंग टाइप रैशनल नंबर अब चलिए हम सेकेंड वाला देख लेते हैं क्या दिया है तो सेकेंड है 2 अपॉन 11 ठीक है तो अब 2 अपॉन 11 हम करते हैं तो देखते कितना आता है टू डिवाइड़ बाइ लेवन किया तो हमारा अंसर आएगा जीरो पॉंट वन एट वन एट ऐसे ही हमारा आता रहेगा वन एट वन एट करके ऐसे आता रहेगा मतलब यह क्या है इन्फिनिट तक जाएगा मतलब वो आगे बढ़ते रहेगा यह स्टॉप नहीं होने वाला इसलिए यह कॉंसर टाइप है नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग टाइप तो इसे हम कैसे लिखेंगे यहां पर दिखिए 0.18 बार क्योंकि यह बढ़ता रहेगा इसलिए हमें पर क्या लगाएंगे बार लगाएंगे और फिर हम इसका आंसर लिखेंगे Therefore, it is a non-terminating recurring type rational number इसलिए हमारा क्या आजाएगा 1.8125 तो यहां पर दिखिए 1.8125 बस इतना ही आ रहा है इसके आगे यह नहीं जा रहा है तो यह कौंसा कौंसे फॉर्म में हुआ तर्मिनेटिंग तो हम यहां पर लिखेंगे therefore, it is a terminating type rational number अब फोर्थ बन देखते हैं 17 upon 125 तो इसका कितना हैगा हमारा आंसर 0.136 तो यहां पर जब हम देखें तो यह भी आगे नहीं जा रहा तो यह कौंसा टाइप हुआ तर्मिनेटिंग टाइप रेशनल नंबर तो इसका अब आंसर हम लिख देते हैं 1.833333 मिन्स यह आगे क्या हो जाएगा बढ़ते ही रहेगा तो यह कौंसा टाइप हो गया नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग टाइप तो इसको हम कैसे लिख सकते 1.83 अब देखें यहां पर जो यह 33 है मतलब अब इसके आगे 8 कोई नंबर ने आने वाला है बस अभी क्या आने वाला है 333333 ही आता जाएगा मतलब हमें यह बार कैसे लगाना है only one point क्योंकि एक ही नंबर बार बार रिपट हो रहा है न तो इसलिए हम क्या करेंगे यहां पर एक पॉइंट लगा देंगे मिन्स बार लगा देंगे ठीक है और हम इसका आंसर लिखते हैं देयरफोर इट इस नॉन टर्मिनेटिंग रैशनल नमबर रीकरिंग नॉन टर्मिनेटिंग रीकरिंग रीकरिंग टाइब रेशनल नमबर तो यहां पर दिखिए लिए है 127 आपां 200 तो हम इसका डिवाइट कर देते हैं 127 में 200 से डिवाइट कर देते हैं तो देखते हैं कितना आता है तो यहाँ पर देखिए हमारा आंसर आ जाएगा 0.63 में वह क्या है कि हमें ना डिवाइट करके ही लिखना है अभी देखिए जो सेकेंड वन है वह क्या दिया है 25 अपॉन 99 तो इसे भी हमें डिवाइड करना है आप अपनी नोट बूक में डिवाइड कीचिएगा आएगा 0.2525 ऐसे यह 2525 करके क्या होगा इन्फिंटी मतलब आता ही रहेगा तो इसलिए हम क्या लिखेंगे यहां पर 0.25 का 25 पर क्या लगाएंगे हम बार लगाएंगे अब देखें थर्ड वन क्या लिया है 23 अपॉन 7 तो 23 अपॉन 7 कितना हो जाएगा 3.2857142 ऐसे करके यह क्या होगा आगे बढ़ता ही रहेगा मतलब अभी यह रुकने वाला नहीं है यह देखिए 2857142 फिर से 2 आया मतलब उसके बाद अब क्या आएगा 8 आयेगा फिर 5 फिर 7 फिर 1 मतलब यह क्या है यह आते ही रहेगा तो हम क्या लगाएंगे यहां पर बार लगा देंगे 3.285714 यहां तक हम क्या लगा देंगे 12 लगा देंगे क्यों क्योंकि देखिए यहां पर फिट से यह नंबर रिपीट हो रहा है 22885577 ऐसे रिपीट हो रहा है ठीक है अब फोर्ट बन देखिए क्या दिया है फोर अपॉन 5 तो अब हम 4 डिवाइट कर देते हैं तो हमारा अंसर आजाएगा 0.8 तो यहां पर बस इतना ही आ रहा है तो इसको हम लिख सकते हैं ऐसे ही और फिट वन दिया है 17 अपॉन 8 तो 17 अपॉन 8 कितना आएगा 2.125 तो यह देखिए हमने यह जो second one जो question दिया था वो हमने पूरा swap कर लिया तो यह ऐसे ही होगा अब देखिए जो हमारा third one question है वो क्या दिया है write the following rational number in p upon q form मतलब जो यह rational number दिये है इसे हमें कैसे लिखना है p upon q के form में हमें लिखना है तो इसे देखिए हम कैसे करेंगे यहां पर पहले let करते हैं let x is equal to 0.6 और हम इसे नाम देदेंगे question 1 और देखिए यहां पर हम किस से multiply करेंगे 10 से तो यह 10 x हो जाएगा और यह हमारा हो जाएगा 6.6 और देखिए अब पॉइंट था इसलिए यहां पर पॉइंट यहां पर भी एक पॉइंट है यह हो गया question number 2 अब हम क्या करेंगे जो 1 है 1 को क्या कर देंगे minus कर देंगे किस में से 2 में से तो यहां पर लिखते हैं subtracting equation 1 from equation 2 तो यहां पर हम minus कर देते है 10 x is equal to 6.6 बार x is equal to 0.6 बार यहां पर minus अब देखिए 6 में से 6 जाएगा तो यहां पर 0 याने वाद है फिर point और 6 minus 0 6 और यहां पर कितना हो जाएगा हमारा 9 x means x is equal to क्या हो जाएगा यहां पर 6 upon 9 और इसको हम 0.6 is equal to क्या हो जाएगा 2 upon 3 तो यह question बहुत ही easy है आप इसको is equal to 0.37 का बार और यह हो गया equation number 1 अब हम यहां पर किससे multiply करेंगे 100 से करेंगे देखिए उपर हमने 10 से क्यों किया था क्योंकि यहां पर देखिए एक 7.37 बार equation number 2 अब हमें सेम प्रोसेस वही करना है कि subjecting equation 1 from equation 2 तो यह देखिए अब हम चाहे तो हम directly इसे क्या कर सकते हैं माइनस कर सकते हैं तो देखिए एक्स-1 माइनस--x करेंगे तो क्या आने वाला है 99 x is equal to इसको माइनस करेंगे तो हमारा क्या आएगा 37 बस क्यूвет कि यहां पर माइनस करेंगे तो 7 wordt 7 जाएका और फिर 37 में 0 को माइनस करेंगे तो 37 यह आने वाला है तो आ गया अब x is equal to इसका answer हो जाएगा 37 upon 99 तो हम लास्ट में इसका answer लिख सकते हैं 0.37 bar is equal to 37 upon 99 तो यह हमारा answer हो गया अब यह देखिए जो हमारा third one है वह क्या दिया है 3.17 तो इसे भी हमें वैसे ही solve करना है तो यहां पर लिखेंगे let x is equal to 3.17 by equation number 1 अब हम 10 से multiply करेंगे तो यहां पर हो जाएगा 31 हमारा third question है वह क्या दिया है 3.17 तो यहां पर हम लिखेंगे let x is equal to 3.17 यह हमारा क्या हो गया equation number 1 अब हमें किस से multiply करना है मैंने बोला था अगर two digits के बाद point है तो हमें hundred से multiply करना है तो यह हो जाएगा हमारा hundred x और यह हो जाएगा 317.17 का बार यह हमारा हो जाएगा equation number 2 अब हम यहां पर लिखेंगे subtracting equation 1 from equation 2 means 2 में से 1 को क्या करना है माइनस करना है तो यहां पर लिख देते हैं hundred x is equal to 317.17 बार माइनस x is equal to 3.17 का बार अब जब हम इसे minus करेंगे तो हमारा answer के आने वारे यहां पर तो zero zero point और इसको minus करेंगे तो 314 और यहां पर 99 x तो क्या हो जाएगा यह x is equal to 314 upon 99 तो यह देखेंगे हमारा answer आ गया और यहां पर हम answer में ऐसे लिख सकते हैं therefore 3.17 बार is equal to 314 upon 99 तो यह क्या हो अब देखेंगे जो हमारा इसमें किसे multiply करना है तो 100 x is equal to 1589.89 बार अब हम क्या करेंगे इसको subtract करेंगे तो subtracting equation 1 from 2 तो यहां पर क्या हो जाएगा 100 minus x हमारा कितना answer आ जाएगा 99 x और इसे भी हम एक साथ minus कर देते हैं तो हमारा answer आ जाएगा 1574 और यह जो point के इधर वाला है वो तो उसको minus करने पर 0 ही आएगा तो बस इतना आ जाएगा और x is equal to 1574 divided by 99 तो इसका हम answer लिख देंगे therefore 15.89 bar is equal to 1574 divided by 9 तो यह हमारा क्या हो गया 1000 से multiply करना पड़ेगा तो x is equal to 2.514 bar equation number 1 और हम 1000 से multiply करेंगे तो यह 1000 x हो जाएगा और यह हो जाएगा 2514.514 equation number 2 अभी हमें फिर से subtract करना है तो subtracting equation 1 from equation 2 तो इसको हम minus कर देते हैं 2512 तो यहां पर हो जाएगा x is equal to 2512 divided by 999 तो यहां पर हम answer लिख देंगे therefore 2.514 bar is equal to 2512 upon 999 तो यह क्यों हो गया हमारा answer हो गया तो इस सब्सक्राइब करें अब नेक्स्ट वीडियो में 2.2 करेंगे तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करें